स्री मते बिपलोट हाकुर जी मानने उपद्हक्ष जी धन्यवाद मैं ये राश्पत्री के अभिवाशन पर धन्यवाद प्रस्ताव के लिए खड़ी हुई हूई पर मुझे समझ ही नहीं आ रहा कि मैं धन्यवाद किस बात का करूँ कहां से शुरू करूँ मुझे लगता है आप अब चुप रहिए मुझे लगता है मुझे लगता है कि एक कुछल ग्रहनी एक अपना ट्रंक उसको पेंट करके अपनी पुरानी चीज़ें उसमें डाल देती है यही सभी बाशन में है कुछ नया नहीं है वही उजवला है वही दीन दियाल है और वही पे जो है मिशन की बाते हो रही है बेरोज़गारी की कोई बात नहीं है महंगाई की कोई बात नहीं है क्योंकि इनको उसकी चिंता ही नहीं है यह नौजवानों के लिए कुछ करना ही नहीं चाहते आज विद्यार थी जो पूरे देश में जंडा लेके खड़े हैं उनको अपने भविशे का फिकर है कि हम डिगरी तो ले लेंगे पर नोक्रिये कहां से लाएंगे क्योंकि इस अभी भाशन में उसका कोई जिकर ही नहीं है ये अभी भाशन ऐसे लगता है जैसे मौंगरी लाल के सपने दिखाये जा रहे है मौंगरी लाल के 2014 में भी दिखाये थे अभी भी दिखाये रहे है अभी राना जी बोलके गए राने कि जी कॉंग्रेस भी मैनिफेस्टों देती थी हमने करके दिखाया है आज अगर आप गरीबी की रिखा से नीचे देखे तो लोगों का हुआ है अरे आज यहां बैठे हुए हो हुआई जहाजों में चलते हो और उन में चलते हो किस ने दिये किस ने बनाए आई स्कूल कॉलेज उनिवर्सिय किस ने बनाए आई आई टी किस ने बनाई एमेमेंटी किस ने बनाई जिसमें आज आज आप दिखाई दे रहे हो क्या किया है छे साल में केवल भारत को तोड़ने की कोशश की है भारत को बाटने की कोशश की है और कुछ नहीं किया है मास वही करो आज आप लोग आज आप लोग इस देश को इस तरह से बाढ़ना चाहते है कुछ नहीं है ना महिलाओं के लिए है आज पूरी महिलाएं जो है इस चिंता में हैं कि हमारा भविश्य ठीक है हम सुरक्षित है वहाँ उनको कुछ दिया नहीं जा रहा और मैं ये कहना चाहूंगी कि मैं पूछना चाहती हूं क्योंकि आप बहुत इत्यास के बगए है महम्मद गौरी को किसने बुलाया था किसने कहा था दिल्ली में आकमरन करने के लिए कौन जैचंद था महराना परताब जब हल्दी के घाटी में लड़ रहे थे किस राजाए ने उसकी मदद की अकमर के किलाब में बैठ जाएए बैठ आ चुप करके बैठो सुना प्लीज आप चियर को एड्रेस करें मैडम प्लीज इस तरह की भासा ये एक भील जाती के लोगोंने एक भील जाती के लोगोंने महराना परताब का साथ दिया था कहां थे तब आज बात करते है डेश को अजाद कराने के लिए अहिंसा का पाठ बढ़ाया आप गया जाने अहिंसा जो लाठी लेके तो ट्रेड़िंग देते है आज लाठी की जगा बंदूर और निवालवर आ गए है और हमने सिखाया आपको हिंसा आपने सिखाया है जन्तों को हिंसा नफरत और और आज तो मैं उपध्यक्ष जी देश-द्रोही की भी परिभाशा पूछना चाहती क्या है देश-द्रोही की परिभाशा किसको देश-द्रोही कहते है मुझे याद है जब कॉम्मिनिस पार्टी ने भारत की अजादी को नहीं माना था चार साल के लिए बेर्ण कर दी थी लेकिन उनको देश-द्रोही नहीं कहा था नहरू ने सरकार ने देश द्रोही नहीं कहा था पंडित नहरू के खिलाफ लोक सबा में बाचबाई जी बोलते थे उनको देश द्रोही नहीं कहा था आज कोई भी आपके परधान मंतरी के खिलाफ आपके ग्रेम मंतरी के खिलाफ उनकी नीतियों के खिलाफ बोले वो देशतरो ही हो गया है उनको जेल में डाल दो उनको पकड़ लो 6 साल के बच्चों को भी ने आप तो छोड़ रहे आप क्या करेंगे आपके पास कोई आपके पास ना तो कोई कर्यकरम है ना आपके पास भारत के लिए कोई नया सोच है कुछ नहीं है केवल एक सोच है कि कैसे इस देश को तोड़ा जाए सतर साल में अज आज उपाधय suppliers झी हमने पाकिस्तान का हितना नाम नहीं लिया था जितना ये छे सालों में ले रहे हैं हमारी महानाईका ने पाकिस्तान के दो हिस्से कर दिये थे बांट दिया था और ये आज पाकिस्तान के नाम से ड्रा रहे और वैसे कहते हम बहुत मजबूत है हर बात के लिए पाकिस्तान क्यों भई क्या है वो आपका कुछ लगता है हाँ जरूर लोहौर में लोहौर में जरूर ब्रियानी खाने गए थे कॉंगरस नहीं खिलाती बिना बुलाए गए थे और आज बात करते है किसकी बात करते है मैं ये कहना चाहूंगी मैं ये कहना चाहूंगी कि इस भारत को मत तोड़िये बड़े मुश्किल से पटेल नहरू ने इकठा किया है आप तोड रहे हैं आप नहीं कहते हैं आप तोड रहे हैं इसका विभाजन कर रहे हैं लोगों को बांड रहे हैं मैं तो उनको मां उनको अड्रेसी नहीं करती जी मैं उनको समझती कुछ नहीं हूँ वो है ही कुछ नहीं जिनको बोलने की समझ नहीं है उनसे क्या बात करनी है मैं तो ये कह रही हूँ कि इस देश को मत बाढ़ किए इस देश के टुकडे मत कीजिए नफरत मत फिलाईए भेंजी चुप रही अपनी बारी में बोल लेना जो बोलना होगा अब चुप करके बैठी रही है अब देश के टुकडे मत कीजिए आज जो हम इस ते आपका इसी सी ए ने आज जो आपका एक ही देश था पाकिस्तान आपसे नराज चाहिना आपको कुछ नहीं समझता नेपाल भी आपसे खफा हो गया है और बंगला एक बंगला देश था बंगला देश था जिसको भी आपने इसे नराज कर दिया है आज वो भी सोच ने उसके चार मंद्रियों ने अपना प्रोग्राम कैंसल किया एक उसमें कि इस देश में ऐसी बाते हो रही है इतना ज्यादा आप कहते हैं कि यूनियन यूनियन को हक नहीं है बोलने का प्रस्थाव लाने का तो उनके एंपी क्यों ले आए थे उनकों कश्मीर क्यों ले गए थे आप ने खुद उनको इन्वाइट किया है आपने खुद इसको इंडिरनेशनल बनाया है आपने खुद इनको दूसरे लोगों को इसके उपर दखल देने के लिए बुलाया है और उने नहीं बुलाया जब तक हमारी सरकारे थी किसी के हिम्मत नहीं पड़ती थी हमारे देश की तरफ देख ले आप लोगों ने किया है ये सब अपनी कर्तूतों को छुपाने के लिए उन लोगों की मदद ले रहे हैं आपके पस कोई प्रोग्राम नहीं है आपके पस कोई कारे करम नहीं है केवल एक करम है कि गोली से उड़ा दो जी मार दो जी ख़़ा दो जी यही आपकी एक तो जी यही आप करने जा रहे हैं इसलिए मैं आप लोगों से कहती हूँ कि इस देश को मत बांटिये इस देश की एकता को बनाए रखिये इस देश में जो भी यहां है आज वो सदियों से रह रहे हैं अब ही नहीं आए है अब पाकिस्तान और बंगलादेश अरे वो तो है इसलामिक अड्रेस उनके बारे में क्या बोलना है हम तो सेकुलर हम तो धरम को मानते हैं किस धरम की बात आप करते हैं किस राम की बात करते हैं जिसने अपनी मर्यादा को रखने के लिए जंता की बाते सुझी थी उस जन्ता की बात सुनके उसने सीता को बनवास भेज दिया और आप लोग बात तक नहीं करना चाहते हैं किस रामराजय की बात करते हैं किसको पूझते हैं हाँ मंदिर बनाईए जरूर बनाईए लेकिन उनके अधर्शों को भी मानिए उनकी बताई हुई बातों को भी मानिए सिर्फ केवल कहने से बात नहीं बनती है उन्चे उन्चे भाषन देने से नहीं बात बनती है इसलिए मैं यही कहूंगी, इस देश को मत बांटिये, एक रहने दीजिये, यह नफरत मत लाइए, यह आपके लिए भी और हमारे लिए भी बहुत है.